इस समय हमारे साथ मौजूद हैं भारत के वित्त राज्य मंत्री अनुराग ठाकुर। अनुराग जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार, धन्यवाद सुधीर जी।
अनुराग जी, पहला सवाल तो मेरा आपसे यही है कि आपने जो 21 लाख करोड़ रुपए का जो आर्थिक पैकेज का ऐलान किया था, क्या उसका आपको अभी तक रिस्पांस क्या मिला है, या आपको लगता है कि अभी एक और पैकेज की आवश्यकता है?
देखिए, जब देश और दुनिया संकट के दौर से गुजर रही है और लगातार कोरोना वायरस से लड़ने की दुनिया के हर कोने में तैयारी है, ताकत लगा रहे हैं, वहीं पर भारत ने भी प्रयास किया कि मोदी जी के नेतृत्व में पूरे देश भर में जनता को जागरूक करने के लिए और जनता के साथ मिलकर इस कोरोना वायरस के खिलाफ लड़ने की जो हमने ताकत बनाई, यही कारण है कि आज दुनिया के जो पंद्रह देश हैं जहां पर सबसे ज्यादा पॉजिटिव केसेस हैं, उनकी कुल जनसंख्या भारत के बराबर है पंद्रह देशों की, लेकिन वहां पर मृत्यु दर तिरासी गुना ज्यादा है, तिरासी टाइम्स ज्यादा है। वहां पे केसेस चौंतीस टाइम्स ज्यादा हैं, चौंतीस गुना ज्यादा हैं। तो इस, इस हिसाब से भारत ने अब तक अच्छा किया है, जिसकी सराहना है। कल तक हम एक भी पीपी किट नहीं बनाते थे, आज हम पाँच लाख पीपी किट्स एक दिन में बनाते हैं, पचानवे मास्क पाँच लाख के लगभग बनाते हैं, दवाइयां एक्सपोर्ट कर रहे हैं बाकी देशों को। तो एक तरफ ये जंग चल रही, तो दूसरी तरफ प्रधानमंत्री गरीब कल्याण पैकेज हमने पहले घोषणा की सुधीर जी, ताकि गरीबों की मदद सबसे पहले की जा सके और स्वास्थ्य के लिए पंद्रह हजार करोड़ रुपया अलग से अनाउंस किया। फिर उसके बाद ये बीस लाख सतानवे हजार करोड़ का जो लगभग इक्कीस लाख करोड़ का पैकेज हमने अनाउंस किया। इसका क्या फायदा है? इसमें मदद कर रहे हैं उन लोगों की जिसको आवश्यकता है, और आज मुझे लगता है देश के हर व्यक्ति को आवश्यकता है। मैं ये नहीं कह सकता कि हाँ इससे सब कुछ ठीक हो जाएगा, लेकिन इतना जरूर कह सकता हूं परिस्थितियों को देखते हुए एक बड़ा कदम मोदी सरकार ने उठाया है ताकि गरीब मजदूर की मदद भी कर सकें और साथ ही साथ देश की अर्थव्यवस्था को वापस पटरी पर लाने के लिए रिफॉर्म्स भी ला सकें। मैं कह सकता हूं अनाउंसमेंट्स पे विराम लगा है, लेकिन एक्शन अभी जारी रहेगा
जी अनुराग जी, जो
और इसको लागू करने के लिए जितनी भी ताकत लगानी पड़ेगी उतनी ताकत लगाएंगे।
जी, जो सबसे बड़ी आलोचना हो रही है इस पैकेज की, उसमें लोगों का यह कहना है, आप सरकार कह रही है कि हम ये आत्मनिर्भर बनाने के लिए हम आपको ये पैकेज दे रहे हैं, लेकिन लोग इसको जो पढ़ रहे हैं वो ये है कि ये आत्मनिर्भर नहीं बना रहे, बल्कि सरकार ये कह रही है कि अपना अपना देख लो। फिगर बहुत फैंसी है, बहुत सुंदर लगती है फिगर, लेकिन असल में इतना पैसा लोगों को मिलेगा नहीं।
देखिए, दुनिया भर के पैकेजेस से अगर आप तुलना करेंगे तो भारत ने भी उस दिशा में ही पैकेज दिया है और अपनी अर्थव्यवस्था का 10 परसेंट यानी कि जीडीपी का 10 परसेंट दिया है, जबकि विपक्ष 5 परसेंट की मांग करता था, 10 परसेंट तक पहुंचे। लेकिन जैसा मैंने पहले कहा, आज ये नहीं कह सकते कि कल स्थिति कैसी होगी COVID 19 को लेकर और कौन-कौन से कदम उठाने होंगे। जो भी कदम उठाने पड़ेंगे वो उठाएंगे, जान बचाने के लिए भी और जहान को आगे बढ़ाने के लिए भी। और जहां तक आपने कहा कि इससे क्या होगा, कैसे फायदा होगा, अब देखिए, जैसे गरीबों के लिए 80 करोड़ गरीबों को 5-5 किलो गेहूं या चावल और प्रति व्यक्ति और 1 किलो दाल प्रति परिवार 80 करोड़ लोगों को देने का हमने काम किया। 8 करोड़ प्रवासी मजदूरों के लिए 2 महीने के राशन का प्रबंध किया। वहीं पर साढ़े बीस करोड़ जनधन खाता धारकों के खाते में इकतालीस हजार करोड़ रुपया मात्र 2 महीने में डाला। 2 करोड़ बयासी लाख वृद्ध, विधवा, दिव्यांग, इनके खाते में 2800 करोड़ रुपया डेढ़ महीने में ट्रांसफर कर दिया। 9 करोड़ से ज्यादा किसानों के खाते में 18,000 करोड़ से ज्यादा पैसा डेढ़ महीने में डाल दिया, अप्रैल महीने में डाल दिया था। और फिर ईपीएफ का जो 24% हिस्सा बनता है कर्मचारी और नौकरी देने वाले का, वो भी हमने लाखों लोगों का भारत सरकार ने दिया। 41 करोड़ खातों में 52,608 करोड़ रुपए अब तक डाल दिया है। लेकिन जो व्यवसाय करने वाले हैं, जिनका काम धंधा 2.5 महीने से बंद था या लगभग 2 महीने से ज्यादा हो गए, उनका क्या? उनके लिए भी हमने प्रयास किया है। 3 लाख करोड़ रुपया ऐसे व्यापारी या व्यवसाय करने वालों के लिए, जिनमें मध्यम सूक्ष्म लघु उद्योग भी हो सकते हैं, कुटीर उद्योग भी हो सकते हैं, इनको 3 लाख करोड़ रुपया भारत सरकार की 100% गारंटी पर मिल रहा है। किसी व्यक्ति को एक पैसे की गारंटी भी या कोलेटरल नहीं देना, 20% एडिशनल वर्किंग कैपिटल मिल जाएगा। और हमने बुधवार को कैबिनेट ने पास कर दिया, शुक्रवार को हमने पब्लिक सेक्टर बैंक के साथ सुधीर जी मीटिंग कर ली और सभी बैंकों को निर्देश दिया है कि सवा नौ परसेंट से नीचे इसका आपने ब्याज पर पैसा देना है और 1 जून को रिपोर्टिंग करनी है कि अब तक कितने लोगों को दे दिया और इसे 31 अक्टूबर से पहले पहले सारा पैसा बांटना है। इसके अलावा जो दूसरी योजना है उसमें हमने जिनके खाते एनपीए हो गए उनकी भी इक्विटी डालने के लिए 75 लाख रुपए एक व्यक्ति या एक संस्था को उसकी मदद करने का प्रयास कर रहे हैं। एनबीएफसी के लिए अलग पैसा दिया है ताकि वो आगे और पैसा वितरित कर सकें। ऐसी बहुत सारी योजना लाए जिससे लोगों के सीधा पैसा जाएगा। टीडीएस टीसीएस में हमने 25% की कटौती कर दी, इससे 50,000 करोड़ की लिक्विडिटी आएगी। आपको बैंकों की जो किश्तें भरनी थी उसको भी हमने मॉरेटोरियम आरबीआई से कहकर दिला दिया, अब 6 महीने तक किश्तें नहीं देनी, तो कुछ राहत उससे भी मिलेगी। ये नहीं कहा जा सकता कि पूरी तरह से राहत मिल गई, लेकिन निश्चित तौर पर जो किश्त आज देनी थी वो 6 महीने बाद आप देखो।
जो कर्जा आपको आज मिल रहा है या जो लोन आपको मिल रहा है उसको आपको अपनी जमीन की गारंटी नहीं देनी, वो भारत सरकार 100% गारंटी दे रही है और आपको 20% पैसा ज्यादा मिल रहा है ताकि किसी को नौकरी से ना निकालो और आप अपने खर्चे भी सहन कर सको और वापस पटरी पर आ सको। ये कुछ कदम हैं, हो सकता है कुछ लोगों को आवश्यक या बहुत सारे ना लगते हों, लेकिन सुधीर जी ऐसी संकट की परिस्थिति में भारत ने कदम उठाए हैं लोगों के साथ खड़े होने के लिए। हम इकट्ठे मिलकर खड़े होंगे, लड़ाई भी लड़ेंगे, आत्मबल भी बढ़ाएंगे और भारत को आत्मनिर्भर भी बनाएंगे।
जी, इस पर जो आपने अभी मुझे जवाब दिया उस पर मेरे आपसे दो सवाल हैं। आपने कहा गरीबों के लिए बहुत काम हो रहा है, सीधे आपने बैंक में पैसा ट्रांसफर कर दिया, तो आप देख रहे हैं कि लाखों की संख्या में अब भी हमारे जो प्रवासी मजदूर हैं आपको सड़कों पर दिख रहे हैं, लाखों की संख्या में, करोड़ों की संख्या में वो वापस शहरों से अपने घर जाना चाहते हैं, बावजूद इसके कि घर में उनके पास कुछ नहीं है, फिर भी शहरों में नहीं रहना चाहते। सड़कों पर आप लगातार उनको देख रहे हैं, तो ये भीड़ आपने देखी है, ये एक पिक्चर है जिसके बारे में आप कह रहे हैं कि इनके लिए सब कुछ कर दिया है। दूसरी तस्वीर ये है जो आप कह रहे हैं कि जो छोटे व्यवसायी हैं उन लोगों का कहना है कि एट मैक्स जो आप कह रहे हैं ये एक लोन मेला है, यानी जैसे लोन मेला आप लगाते हो कि आप ठीक है आप लोन ले लीजिए, फाइनली आप उसी की लाइबिलिटी बढ़ा रहे हैं, उसी की जेब से ये लोन लिया जाएगा और इसको आप शो ऐसे कर रहे हैं इस लोन को जैसे आपने ये पैसा उनको दे दिया।
नहीं, दोनों बहुत महत्वपूर्ण सवाल आपने पूछे। पहली बात तो मैं कहना चाहता हूं कि होस्ट स्टेट और होम स्टेट, एक जन्मभूमि एक कर्म भूमि, इन दोनों की बहुत बड़ी जिम्मेदारी है जब कोई व्यक्ति अपने राज्य से निकलकर दूसरे राज्य में काम करने जाता है। संकट की घड़ी में अगर उसको वापस अपने राज्य में आना है तो अनुमति उसके अपने राज्य की चाहिए वापस आने के लिए। हमने ट्रेन उपलब्ध करवा दी, पचासी प्रतिशत पैसा केंद्र सरकार वहन कर रही है। खाने का और पानी की सुविधा मुफ्त में ट्रेन में हमने करके दी है। अब कानून व्यवस्था दोनों राज्यों को बनानी है, ये केंद्र इसमें ज्यादा नहीं कर सकता, लेकिन जहां पर जिस राज्य में काम करने आया है, जिसके निर्माण में आया है, जिसको आगे बढ़ाने के लिए आया है, उसको विश्वास पैदा करना होगा कि हम सब सुख सुविधाएं देंगे। क्योंकि भारत सरकार ने ग्यारह हजार करोड़ रुपया आपदा राहत के लिए पहले दिन दे दिया। पहले होता था कि आपदा राहत कई महीनों के बाद मिलती थी, हमने पहले दिया है। हमने स्वास्थ्य सुविधा बनाने के लिए अलग से पंद्रह हजार करोड़ का प्रावधान किया। राज्यों को वेज एंड मीन्स एडवांसेस साठ प्रतिशत की वृद्धि कर दी। एफआरबीएम एक्ट में तीन परसेंट पैसा ले सकते थे, हमने पांच परसेंट कर दिया। सवा चार लाख करोड़ रुपए की लिक्विडिटी राज्यों को और मिलेगी। हमने राज्यों की ओर से डेवोल्यूशन ऑफ टैक्सेस यानी कि केंद्र के जो कर इकट्ठे होते हैं, अभी हमारा कर उतना इकट्ठा नहीं भी हुआ, फिर भी हमने राज्यों को दो महीनों में बानवे हजार सतहत्तर करोड़ रुपया दिया। इसके अलावा रेवेन्यू डेफिसिट ग्रांट उन्नीस हजार करोड़ रुपए दी। इसके अलावा जीएसटी कंपनसेशन सेस दिया, सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम का पैसा एडवांस में दिया ताकि राज्यों के पास पैसों की कोई कमी ना आए। लेकिन अभी तक राज्यों ने मात्र चौदह परसेंट पैसा ही खर्च किया था।
दूसरी बात, इन श्रमिकों के साथ बैठना पड़ेगा, विश्वास पैदा करना पड़ेगा, क्योंकि अगर हमने राशन दे दिया है 80 करोड़ गरीबों के लिए भी और 8 करोड़ प्रवासी मजदूरों के लिए भी, तो विश्वास राज्य क्यों नहीं पैदा कर पा रहे हैं? इस पर चिंता का विषय, जितने आप चिंतित हैं उतना मैं भी चिंतित हूं, लेकिन ये जिम्मेदारी, ये भूमिका जन्मभूमि और कर्मभूमि, होस्ट स्टेट और होम स्टेट वालों की, उनको निभानी पड़ेगी। जो दूसरी बात आपने कही कि लोन मेले की, देखिए आज अगर व्यापारी के पास पैसा नहीं है, अगर उसको हम पैसा दे रहे हैं तो क्या हमें मदद नहीं करनी चाहिए? आज अगर उसको अपनी किश्त आज जमा कराने के बजाय छह महीने बाद जमा करानी पड़े, उसकी लिक्विडिटी बढ़े, तो क्या इससे उसको लाभ नहीं होगा?
लेकिन वो ये पूछ रहे हैं कि अब इसकी किश्त कहां से आएगी, जो आप पैसा दे रहे हैं इसकी किश्त भी उसी को देनी है, आज नहीं तो छह महीने के बाद, एक साल के बाद।
आज टीडीएस का पैसा उसको जमा कराना पड़े अगर वो ना हो।
अब लोग ये पूछ रहे हैं कि इसकी किश्त कहां से आएगी, आप मेरे लगातार मेरी बैलेंस शीट में लाइबिलिटीज मेरी बढ़ाते जा रहे हैं, मेरा बोझ बढ़ाते जा रहे हैं, फाइनली it's a loan.
देखिए इसमें दो बातें हैं। पहली बात तो दुनिया भर में ऐसा ही होता है, और दूसरी बात, अगर हमने किया है तो हमने उसकी गारंटी नहीं की व्यापारी की, ये भारत सरकार ने गारंटी दी है। हमने किसी की एक्स्ट्रा कोलेट्रल या किसी की गारंटी नहीं ली। हमने ये कहा कि आपको 20 परसेंट एक्स्ट्रा वर्किंग कैपिटल मिले ताकि आप अपने खर्चे उठा सकें, अपने लोगों को तनख्वाह दे सकें और वापस अपना कामकाज शुरू कर सकें। छह महीने तक अगर आप किश्तें नहीं दे सकते तो उसके बाद आप उसको टर्म लोन में कन्वर्ट कर सकते, तब भी आपको इमीडिएटली नहीं देना पड़ेगा। तो व्यापारी आदमी समझता है कि ये राहत उसको मिली है। और जब काम धंधा चलेगा, इस देश के लोग कभी पैसा मारने के लिए तैयार नहीं होते, वो ईमानदारी के साथ काम करना चाहते हैं और हम भी चाहते हैं ईमानदारी के साथ हम देश को आगे बढ़ाएं और भारत को आत्मनिर्भर बनाएं। इसीलिए किसानों के लिए भी हमने देखिए जो एसेंशियल कमोडिटीज एक्ट हो, मंडी एपीएमसी एक्ट हो, ये जंजीरों में बंधे हुए थे किसान, हमने इससे मुक्ति दिलाई है। अब वो अपने अनाज को देश के किसी कोने में बेच सकते हैं। जो नष्ट होने वाले उनकी पेरिशेबल गुड्स होती थी, फल फूल सब्जियां, अब उसको स्टोरेज की फैसिलिटी के लिए उसको पैसा हमने दिया है ताकि जब बाजार में अच्छा भाव मिलेगा तब आप बेच सकते हैं। एक लाख करोड़ रुपया हमने इनके लिए दिया है कि फार्म गेट पर आप इंफ्रास्ट्रक्चर खड़ा कर सकें कृषि का, ताकि वैल्यू एडिशन हो सके, किसानों को अच्छा पैसा मिल सके, फूड प्रोसेसिंग यूनिट्स लग सकें, निर्यात आप लोग कर सकें, उसमें बल मिलेगा। कोयले का खनन केवल पहले स्टील या बिजली बनाने वाली कंपनियों को मिलता था, अब हमने बॉक्साइट और कोल की इकट्ठी नीलामी करने की प्रक्रिया शुरू की है, जिसमें एल्यूमिनियम फैक्ट्री को लाभ मिलेगा। खुली सेल हम कोयले की करने के लिए माइनिंग की सुविधा देंगे। अब वो खुली मार्केट में बेच सकते हैं, तो जो 240 मिलियन टन विदेश से आता है वो मात्र 100 मिलियन रह जाएगा, तो भारत में लाखों लोगों को रोजगार मिल पाएगा। इसी तरह से हम जो हथियार इंपोर्ट करते हैं उसकी लिस्ट ऑफ वेपन्स हम बनाने जा रहे हैं और आयात कम करने वाले हैं, और विदेशी पूंजी निवेश भी उनचास परसेंट से चौहत्तर परसेंट कर दिया है ताकि निवेश भी हो, हिंदुस्तान में रोजगार भी मिले और आयात कम हो और निर्यात ज्यादा हो सके।
अंतरिक्ष के क्षेत्र में पहले सुविधा नहीं मिलती थी प्राइवेट सेक्टर को, हमने उसके लिए खोला है। हमारी स्टार्टअप्स अच्छी करेंगी, हमारी कंपनियां अच्छी करेंगी। अगर किसी को सैटेलाइट लॉन्च करनी है और नॉर्थ ईस्ट के राज्यों में ब्रॉडबैंड की सुविधा सैटेलाइट से देनी है तो दे सकता है। अगर वहां पर और कुछ मैपिंग करनी है, आप लोग विदेशी कंपनी के मैप्स को लेकर पूरे देश भर में कार चलाते हैं, हिंदुस्तान के लोग क्यों नहीं कर पाते? क्योंकि आप सुविधा नहीं देते थे, अब वो सुविधा मिल जाएगी, हमारी कंपनियां खड़ी होनी शुरू होंगी। ऐसे बहुत सारे कदम हैं जो हिंदुस्तान के युवाओं ने भारत को दुनिया के पहले पांच स्टार्टअप्स नेशन में लाकर खड़ा किया। अब ये नए क्षेत्र खुलेंगे तो और आगे बढ़ने का अवसर मिलेगा।
जी।
प्राइवेट सेक्टर एंटरप्राइजेज यानी कि सार्वजनिक उपक्रम को जब हम निजीकरण का करने जा रहे हैं, स्ट्रेटेजिक सेक्टर को छोड़कर, जो स्ट्रेटेजिक पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइज होगा उसमें एक कंपनी कम से कम सरकारी रहेगी, ज्यादा से ज्यादा चार रहेगी, बाकी का निजीकरण कर दिया जाएगा। जो स्ट्रेटेजिक सेक्टर से बाहर है उनका निजीकरण कर दिया जाएगा, तो ज्यादा रोजगार होगा, उसका एक्सपेंशन भी होगा, लोग निवेश भी करेंगे। अब आप पूछेंगे निजीकरण किनका किसका नहीं किया जाएगा, तो जो राष्ट्रहित, राष्ट्रीय सुरक्षा और जनहित को देखकर यह तय किया जाएगा कि स्ट्रेटेजिक सेक्टर क्या है। तो आप देखिए कितना बड़ा सेक्टर खुलने वाला है, नए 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 अवसर मिलेंगे रोजगार के, स्वरोजगार के, कारोबार के, आविष्कार के, ये नए आयाम स्थापित होंगे।
जी।
ये रिफॉर्म्स जो हम लाए हैं, ये 2020 को, 2020 को years of reform, year of reforms के रूप में याद रखा जाएगा।
अनुराग जी, जो आप रिफॉर्म्स जो लाए हैं, फिर इसका क्या कारण है कि ना तो स्टॉक मार्केट ने इसका स्वागत किया, ना ही देश में एक पॉजिटिव सेंटिमेंट आ रहा है व्यवसाय से जुड़े लोगों के बीच में, इन्वेस्टर्स के बीच में, और ना ही जो रेटिंग एजेंसीज हैं उन्हें कोई भारत की अर्थव्यवस्था को लेकर इसके बाद कोई नया कॉन्फिडेंस आया है।
सुधीर जी, दो तीन बातें हैं। अगर आप जितने भी कृषि वैज्ञानिक की बात सुनेंगे या पूर्व इसरो के चेयरमैन की बात करेंगे, इंडस्ट्री की बात सुनेंगे, सबने बहुत तारीफ की है कि ऐसी रिफॉर्म्स जो 30-30 साल से पेंडिंग थी वो पिछले दो महीने में मोदी सरकार ने की। इससे नए अवसर खड़े होंगे। लेकिन आज कोविड 19 यानी कि कोरोना वायरस से लड़ने की स्थिति में आप इसका बहुत असर नहीं देख पाएंगे, लेकिन लोग समझ रहे हैं कि हम जहां कोरोना वायरस के खिलाफ जंग जीतेंगे, वहीं दुनिया की पहली तीन अर्थव्यवस्थाओं में खड़े होने के लिए भारत ने अपनी एक रास्ता चुन लिया है आत्म भारत, आत्मनिर्भर भारत बनाने के लिए। तो ये अपने आप में लोग देख रहे हैं क्या होने वाला है। कॉर्पोरेट टैक्स हमने 15% कर दिया है, जो दुनिया में सबसे आकर्षित करने वाला है। इससे और पूंजी निवेश होगा, भारत का भी और विदेशी कंपनियां भी करेंगी। जहां तक फाइनेंशियल मार्केट्स की बात है, शेयर मार्केट की बात है, इसके बहुत सारे कारण होते हैं।
आज दुनिया भर के देशों में देखिए, लोग मार्केट में से कईयों ने पैसा निकाला तो बहुत सारा पैसा वापस भी आया। 9000 करोड़ से ज्यादा का निवेश पिछले कुछ दिनों में हुआ है। तो ये अपने आप में कई बार क्या है, आप निर्णय करते हो, चार दिन की छुट्टियां आई, आपने पिछले संडे को घोषणाएं खत्म की थी, वेडनेसडे को हमने कैबिनेट में पास किया, फ्राइडे को हमने बैंकों को बुलाकर निर्णय करवा दिया कि पैसा देना शुरू कर दो, सवा नौ परसेंट से कम ब्याज रखना है और पहली जून से हमें रिपोर्टिंग करनी शुरू करो कि किस ब्रांच ने कितने लोगों को लोन दिया। अब इसका असर आप आने वाले दिनों में देखोगे। हम जागरूकता अभियान लोगों में और चलाएंगे कि किस तरह से आप हर योजना का लाभ उठा सकते हो।
जी अनुराग जी,
अब देखिए, जैसे दूध उत्पादन करने वाला है, उसको हमने दो परसेंट की इंटरेस्ट सबवेंशन दे दी, वो समय पर पैसा देगा तो दो परसेंट और उसको सब छूट मिल जाएगी, तो चार परसेंट ब्याज पर छूट मिलेगी तो अपने आप बहुत लाभ मिलने वाला है।
जी जी, अनुराग जी, अब थोड़ा सा ट्रैक बदलते हैं। पूरे दुनिया में लोग कह रहे हैं कि आर्थिक मंदी आएगी और ये तय है। इससे पहले सारे जो रेटिंग एजेंसीज थी, एक्सपर्ट्स थे, वो कह रहे थे कि भारत में इतनी मंदी नहीं आएगी, आएगी लेकिन भारत का जो ग्रोथ रेट है जीडीपी वो तो भी पॉजिटिव में रहेगा। लेकिन अब तो आरबीआई भी ये कह रहा है कि हमारा ग्रोथ रेट नेगेटिव में जा सकता है, यानी जबरदस्त आर्थिक मंदी, करोड़ों नौकरियां जा सकती हैं, बहुत सारे व्यवसाय बंद हो सकते हैं, बहुत सारे बिजनेस मॉडल इसके बाद हमेशा के लिए खत्म हो सकते हैं। ऐसे में आप देश के जो लोग हैं जो इस समय डरे हुए हैं इस आर्थिक मंदी से, आप देश का क्या भविष्य देखते हैं नियर टर्म, शॉर्ट टर्म में और लॉन्ग टर्म में?
देखिए, दो बातें। चौबीस मार्च से पहले किसी को पता नहीं था किसी कंपनी को दोबारा लोन लेना पड़ेगा नहीं लेना पड़ेगा। बहुत सारे एक्सपेंशन के मोड में थे। कई अखबारें जो छपती थी सोलह पन्ने की, वो कई और सिटीज में एडिशन लाने वाली थी, आज आठ पन्ने की अखबार रह गई। कई लोग तो केवल ऑनलाइन होकर रह गए। चैनल्स पर जितनी एडवर्टाइजमेंट आती थी वो भी कम हो गई होगी। ये परिस्थितियां पिछले दो महीने में बहुत बदली हैं, लेकिन पिछले दो महीनों में बहुत सारे निर्णय ऐसे भी हुए जिसके कारण अब वापस पटरी पर काम आना शुरू हुआ है। कुछ सेक्टर्स खुले, लोग वापस काम पर जाने शुरू हुए, कुछ अपने राज्यों में जाने शुरू हुए, तो कुछ लोग जो वापस गए वो मजदूर वापस आने की भी अब तैयारी कर रहे हैं। तो बहुत तेजी के साथ बहुत चीजें बदल रही हैं। रेल लाइन चलनी शुरू, रेलवे गाड़ी, रेलगाड़ी चलनी शुरू हो जाएगी, हवाई जहाज की उड़ानें शुरू होनी शुरू हो जाएंगी। तो ये समय के साथ साथ निर्णय ले रहे हैं। और एकदम से आप देखिए, एक सौ सैंतीस करोड़ के भारत में आप आज नहीं कह सकते कि कल क्या होने वाला, क्योंकि दुनिया का कोई देश आज कोई प्रेडिक्शन नहीं कर पा रहा। बड़ी बड़ी एजेंसियों ने आज से दो महीने पहले कुछ प्रेडिक्शन की थी, दो महीने के अंदर दस बार अपनी प्रेडिक्शंस को बदला है। तो मुझे लगता है संयम रखना होगा, सही कदम उठाने होंगे और साथ में चलकर आत्मबल बढ़ाकर, आत्मविश्वास बढ़ाकर भारत को आगे ले जाने का काम करना होगा। एक दूसरे का सहयोग करके पॉजिटिव सोच के साथ पॉजिटिव वातावरण खड़ा करना होगा और ये पॉजिटिव सेंटीमेंट ही देश को आगे लेकर जाएगा हमारे पॉजिटिव निर्णयों के साथ साथ।
दो फीडबैक मेरे पास लगातार आ रहे हैं जब मैं आपसे बात कर रहा हूं। आप तो खुद हिमाचल से आते हैं, जो कि जहां पर टूरिज्म सेक्टर बहुत महत्वपूर्ण रोल निभाता है। टूरिज्म सेक्टर, हॉस्पिटैलिटी सेक्टर और मिडिल क्लास, इनके लिए आपने क्या किया है, सब लोग पूछ रहे हैं।
देखिए, टूरिज्म सेक्टर निश्चित तौर पर टूरिज्म हो, ट्रांसपोर्ट हो, हॉस्पिटैलिटी हो, सिनेमा हो, एविएशन हो, ये, ये सेक्टर्स को निश्चित तौर पर सबसे पहले बंद हुए, सबसे लेट खुलने वाले हैं, निश्चित तौर पर इनको असर हुआ है। लेकिन ये जो आपने तीन लाख करोड़ रुपए का हमने सुविधा दी है बगैर गारंटी बगैर कोलेटरल के पैसे 20 परसेंट वर्किंग कैपिटल की, और जो दूसरी हमने एनपीए खाते वालों को भी 15 परसेंट इक्विटी देने के लिए तीस हजार करोड़ का प्रावधान किया है, ये सब क्या है? ये भारत सरकार मदद कर रही है। ये केवल मध्यम सूक्ष्म लघु कुटीर उद्योग के लिए नहीं, ये बाकी व्यापार और व्यवसाय के लिए भी है, जिसमें रेस्टोरेंट भी आएगा, छोटे होटल्स भी आएंगे, ट्रांसपोर्ट एजेंसी भी आएगी, दुकानदार भी आएंगे, ट्रेडर भी आएंगे, जिनकी 25 करोड़ तक की बैंक लिमिट है और 100 करोड़ तक का वो व्यापार करते हैं, वो सब इन योजनाओं का लाभ उठा सकते हैं। इसलिए मैंने बीच में कहा था कि हमें शायद जो आपके मन में सवाल आ रहे हैं इसमें और जागरूकता और फैलाएंगे ताकि लोग इन स्कीमों का और लाभ ले सकें।
अब चीन की बात करते हैं अनुराग जी। चीन के बारे में पूरी दुनिया बात कर रही है, सारी दुनिया बंद है, लेकिन चीन में सब कुछ नॉर्मल हो रहा है। आत्मनिर्भर बनने के लिए हमें विदेशी सामान से अपनी जो डिपेंडेबिलिटी है वो कम करनी पड़ेगी। क्या आप ये कहने की कोशिश कर रहे हैं कि हम चीन का मुकाबला क्या कर पाएंगे? चीन जो है हर साल भारत की कुल अर्थव्यवस्था के बराबर सामान दुनिया भर में बेचता है, सबसे बड़ा मैन्युफैक्चरिंग हब है। अगर हम आत्मनिर्भर करने बनने की कोशिश भी करें तो क्या चीन का मुकाबला आज हम कर सकते हैं? चीन से जो बहुत सारी कंपनियां निकलना चाहती हैं, क्या वो कंपनियां भारत में आएंगी? क्या यहां पर अपने अपने मैन्युफैक्चरिंग हब्स और अपना जो फैसिलिटी है वो सेट करेंगी? इसके बारे में आपका क्या कहना है?
If there is a will there is a way, जहां चाह वहां राह। और भारत ने आज से पांच साल पहले तय किया था कि हर व्यक्ति का बैंक खाता खोलेंगे, हमने खोल दिया। आज आप सबसे ज्यादा बैंक ट्रांसफर्स करके पारदर्शिता के साथ गरीब के खाते में पैसा डालते हैं और उसमें सब कुछ ठीक होता है। वैसे ही हमने कहा था कि इलेक्ट्रॉनिक गुड्स की सब दूसरे नंबर पर सबसे ज्यादा आयात भारत करता है। हमने मैन्युफैक्चरिंग करने की यहां बात कही, जहां गिने चुनी मैन्युफैक्चरिंग होती थी, आज भारत दुनिया का दूसरे नंबर का मोबाइल मैन्युफैक्चरर बन गया है। अब इलेक्ट्रॉनिक गुड्स में हम और आगे कैसे बढ़ सकें? हम तेल की इंपोर्ट सबसे ज्यादा करते थे, अब हम उसको बदल कर और क्या क्या कर सकते हैं उस पर भारत कदम उठा रहा है। हम इंपोर्ट सबसे ज्यादा हथियारों का करते हैं, जैसा हमने कहा हमने पॉलिसी नहीं लाए, कि विदेशी पूंजी निवेश तो उनचास से चौहत्तर परसेंट करेंगे, लेकिन यहीं पर हम अपने देश में लिस्ट ऑफ वेपन्स बनाकर यहां पर हथियार बनाना शुरू करेंगे। अब जब हम ऐसी लिस्ट ऑफ आइटम्स बना देंगे कि हम क्या-क्या कर सकते हैं, तो अपने आप बदलाव होगा। फॉर एग्जाम्पल फर्नीचर है, आप हजारों करोड़ का फर्नीचर बाकी दुनिया से लाते हो, चाइना से और बाकी देशों से लाते हो। अब लकड़ी भारत में काटने का परमिशन बड़ी मुश्किल से मिलती है। अगर आप लकड़ी पर जीरो ड्यूटी कर दो और एक्सपोर्ट इंसेंटिव दे दो तो निश्चित तौर पर लकड़ी आएगी, लेबर भी है, टेक्नोलॉजी आएगी, आप फर्नीचर बनाकर हिंदुस्तान की भी आपूर्ति करोगे और विदेश में भी भेज सकते हो। तो ऐसे सेक्टर्स आपको चुनने पड़ेंगे जहां जहां पॉसिबिलिटीज हैं, और हम आजकल उस काम पर लगे हैं और कुछ दिनों में आप उस पर असर देखेंगे।
अनुराग जी, ब्रेक से पहले हम चीन के बारे में बात कर रहे थे। चीन देखिए, पहले चीन के ऊपर आरोप लग रहे हैं कि उसने ये पूरा वायरस दुनिया भर में फैला दिया, ये तो आरोप है। उसके बाद चीन ने दुनिया भर जो बड़ी कंपनियां आर्थिक परेशानी से गुजर रही थी वहां निवेश करना शुरू कर दिया ताकि वो उनको कंट्रोल करने लगे। बहुत सारे देशों ने नए कानून बनाए ताकि चीन के निवेश को रोक सकें, हमने भी बनाए हैं। अब आप देखिए, इसके बाद चीन, आप ताइवान ले लीजिए, हांगकांग ले लीजिए, साउथ चाइना सी ले लीजिए और चाहे हमारा लद्दाख ले लीजिए, हर जगह चीन अब अपनी मिलिट्री पावर दिखाने की कोशिश कर रहा है। ऐसे समय में हमारे लिए इस चाइनीज इन्वेजन को रोकना, चाहे हमारी मार्केट्स हो, हमारा हमारा अर्थव्यवस्था हो और या फिर हमारे बॉर्डर्स हो, कितना जरूरी है और उसके लिए आप क्या कर रहे हैं?
सुधीर जी, दो तरीके हैं इसको देखने के। एक तरीका है कि आप नेगेटिव सोच रखिए, नकारात्मक और बचने के बारे में सोचिए। दूसरा तरीका है कि पॉजिटिव सोच के साथ अपनी क्षमता को बढ़ाते जाइए, चाहे वो आपकी सैन्य क्षमता है, सुरक्षा की दृष्टि से है, या आपको अपना व्यापार करने की दृष्टि से अपनी अर्थव्यवस्था को आगे बढ़ाना है। भारत की एक्सेप्टेबिलिटी बाकी मार्केट्स में बढ़े, भारत के प्रोडक्ट्स की वहां पर साख बढ़े, भारत में निवेश करने के लिए वातावरण अच्छा बने, आपकी पॉलिसीज इतनी आकर्षित आकर्षण करने वाली हो कि लोग यहां पर आकर निवेश कर सकें। मुझे लगता है भारत को इस दिशा में जाने की जरूरत है कि पॉजिटिव सोचें, नेगेटिव अपने आप खत्म होता जाएगा। भारत इतना ताकतवर है कि आज दुनिया उसको आंखें नहीं दिखा सकती जब तक नरेंद्र मोदी जी हैं, जो दुनिया के बड़े से बड़े देश की आंखों में आंखें डालकर पूरी ताकत के साथ भारत की बात करते हैं। और अटल जी के समय भी आपने देखा होगा, हमने पोखरण विस्फोट किया, जो परमाणु विस्फोट किए थे, उससे दुनिया को भी हिलाया था, लेकिन डराने के लिए नहीं, अपनी ताकत दिखाने के लिए। दुनिया की दृष्टि भारत के बारे में बदली थी। भारत डर कर रहता तो कभी ना बदलती, भारत ने अपनी ताकत दिखाई तो दुनिया की सोच बदली। आज हमें अपने आप को इकोनॉमिक पावर के रूप में और खड़ा करना है, दुनिया की सोच अपने आप बदलेगी। और मुझे लगता है मोदी जी के नेतृत्व में हमें करने में सक्षम है। जब पूरी भारत के लोग टीम इंडिया बनकर एक करोड़ भारतीय एक तरफ लगेंगे। हम आज पांच लाख पीपी किट्स एक दिन में बनाते हैं, पांच लाख एन नाइन्टी फाइव मास्क बनाते हैं, एक महीना पहले एक भी नहीं बनाते थे। ये भारतीयों ने करके दिखाया है। एक सौ तीस देशों को हमने दवाइयां दी हैं। आज अपने देश से बहुत कुछ ऐसा करने का प्रयास किया जो कल तक नहीं होता था। भारत सक्षम है, केवल दिशा दिखाने की जरूरत है। और अब मुझे लगता है आत्मनिर्भर भारत का जो सपना जगाया गया है, ये हमें एक नई सोच, एक नई दिशा दे रहा है। हमें अपने को मन से तैयार करना है। कोरोना वायरस को भी हराएंगे और आत्मनिर्भर भारत भी बनाएंगे।
अनुराग जी, आपका ये जो इंटरव्यू है ये लगभग 180 देशों में देखा जा रहा है, क्योंकि जी 180 देशों में आता है दुनिया भर में। बहुत सारे बड़ी कंपनियों के सीईओज देख रहे होंगे, बहुत सारे दूसरे लोग भी देख रहे होंगे, जो आपसे ये जानना चाहेंगे कि जो कंपनियां इस समय चीन में हैं, जो विदेशी कंपनियां अभी चीन से ऑपरेट कर रही हैं, वो अगर चीन से पुल आउट करती हैं तो क्या ऐसी कंपनियों को भारत में लाने के लिए आपके पास कोई आकर्षक योजना है जिसे वो इनकार ना कर सकें और चीन छोड़कर आपके देश में आकर निवेश करें?
इसमें दो बातें हैं। पहला तो मैं कहूंगा केवल चीन क्यों, दुनिया का कोई भी देश क्यों ना हो, वहां से अगर किसी कंपनी को जाना है, अगर नहीं भी जाना तब भी हमारी पॉलिसीज इतनी अट्रैक्टिव होनी चाहिए कि वो यहां पर आकर भारत में निवेश करें। हमारे यहां की व्यवस्थाएं इतनी सरल होनी चाहिए कि ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में हम लोग आगे जा सकें। राज्य और केंद्र की सरकारों का समन्वय इतना अच्छा होना चाहिए कि जो निवेश करने आया है उसको आसानी से प्लांट लगाने में आसानी हो सके, जल्द लगा सके। हमने ग्रुप ऑफ सेक्रेटरीज का एक कमेटी गठित करने वाले हैं जिससे उनको फैसिलिटेट करेंगे निवेश करने के लिए। हर डिपार्टमेंट प्रोडक्ट डेवलपमेंट सेल बनाएंगे ताकि कौन-कौन से प्रोडक्ट को आगे बढ़ाया जा सकता है। राज्यों से समन्वय बढ़ाने के लिए वहां पर भी हम बात करेंगे। और कॉर्पोरेट टैक्स रेट हमने पंद्रह परसेंट कर दिया जो दुनिया में सबसे कम है। अब जो बाकी राज्यों ने अपने लेबर लॉस में तब्दीली की है, कोई बाकी और निर्णय कर रहा है अपने बिजली को लेकर, बाकी सबको इससे बहुत बल मिलने वाला है। मुझे लगता है एक नया कंपटीशन राज्यों के बीच में खड़ा होगा। ये जो प्रतिस्पर्धा पॉजिटिव शुरू होगी, ये कंपिटिटिव फेडरलिज्म और कोऑपरेटिव फेडरलिज्म जो इकट्ठा चलेगा, यही नए भारत की तस्वीर लिखेगा, न्यू इंडिया की तस्वीर यही लिखेगा।
जी, अब एक सवाल मैं आपके बारे में पूछना चाहता हूं। अभी आप 45 साल के हैं और आपका जब सीवी बनेगा आगे भविष्य में, जब आपका सीवी लिखा जाएगा तो उसमें जो सबसे बड़ी बात आएगी वो ये कि जब दुनिया में इतना बड़ा संकट आया था तब आप दुनिया के सबसे बड़े लोकतंत्र में वित्त राज्य मंत्री थे और दुनिया की इतनी बड़ी जनसंख्या के लिए आप ये योजनाएं बना रहे थे। तो it must be a very very big learning experience also for you. आपको इस दौरान क्या नया नया सीखने को मिला?
पहले तो मैं धन्यवादी हूँ मोदी जी ने जो जिम्मेदारी दी। दूसरा, लाखों लोगों से देश में वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से और जो बाकी वर्चुअल प्लेटफॉर्म से उनके माध्यम से बातचीत की। बहुत सारे लोगों ने ईमेल्स लिखकर अपने विचार भेजे, बहुत सारे लोगों ने फ़ोन और एसएमएस करके किया है। देखिए, सबसे बड़ा एडवांटेज ये हुआ कि टेक्नोलॉजी के माध्यम से बंद होने के बावजूद भी किसी के विचार रुके नहीं, हम तक पहुंचे। हमने उनका अध्ययन किया और मोदी जी ने लगातार कई दिन तक मीटिंग्स अलग अलग डिपार्टमेंट्स के साथ करवाई। हम लोगों ने सबकी इनपुट्स लेने के बाद ये पैकेज तैयार किया है। हो सकता है हमने अपने हिसाब से बहुत अच्छा बनाया हो, लेकिन लोगों की क्षम उम्मीदों पर कहीं कुछ थोड़ा कम उतरे हों। लेकिन एक बात कहना चाहता हूं, हमने पूरे दिल से, जान से, अपनी ओर से प्रयास किया। कहीं कमी भी रह गई होगी तो उसको अगली बार पूरा कर देंगे। कदम उठाने में कहीं पीछे नहीं रहटेंगे, क्योंकि हम सबको मिलकर ये लड़ाई लड़नी है। ये देश हम सबका है। मैं इस पोजीशन पर हो सकता हूं, लेकिन आपने मुझे चुनकर भेजा है, जिम्मेदारी दी है, और मोदी जी के नेतृत्व में हम वो सब कदम उठाएंगे जिसकी देश को आवश्यकता है। आज भी उठाए, कल इससे ज्यादा उठाएंगे, और जरूरत पड़ी तो जो आप कहेंगे उसका विचार करके और भी कदम उठाए जाएंगे।
जी, ये तो जो आप जो बता रहे थे, ये तो एक मंत्री और एक नेता वो बोल रहे थे। अब आप तो बड़े फिटनेस फ्रीक भी माने जाते हैं, अपनी फिटनेस का भी बड़ा ध्यान रखते हैं, you are a family man. एक इंसान के तौर पर आप आप में क्या बदलाव आए हैं पिछले दो तीन महीनों में? क्योंकि मुझे याद है, देखिए जब 2020 शुरू हुआ था, एक जनवरी को हम सब एक दूसरे को विश कर रहे थे हैप्पी न्यू ईयर। किसी ने कल्पना भी नहीं की थी कि मई आते आते, जून आते आते इस तरह की स्थिति हो जाएगी। यानी ये जो जो कहते हैं ना कि इसमें बड़ा आपको ये भी जो जीवन दर्शन है वो भी बहुत लोगों को मिला है। तो आपको भी कोई ऐसी नए ज्ञान की प्राप्ति हुई उस दौरान जब आप अपने घर में अंदर बंद रहे, लोगों से मिल नहीं सकते, लोगों से हाथ नहीं मिला सकते, लोग आपका चेहरा नहीं देख सकते, आपके एक्सप्रेशंस नहीं देख सकते क्योंकि आपने अपने फेस पर मास्क लगाया हुआ है, सब कुछ बदल गया है।
सुधीर जी, बहुत बड़ी बात कही आपने, जीवन बदल गया बिल्कुल, लेकिन अगर बचना है, आगे बढ़ना है, बाकियों को बचाना है, देश को आगे बढ़ाना है, तो नया जीने का तरीका अपनाना होगा। 18 तारीख को मेरे बेटे के 10वीं के पेपर खत्म हुए, 19 तारीख को वो अपने कजन से मिलने दूसरे राज्य में गया। 26 तारीख को उसका जन्मदिन था, 24 तारीख को लॉकडाउन हो गया। मैं पूरे देश भर के लोग कहते थे आपका अपना बेटा है, आप तो रात को बुला लोगे, कुछ हो जाएगा। जब तक अनुमति नहीं मिली, 2 महीने मेरा बच्चा बाहर रहा। तो एक ये भी सीखने को मिला कि हमने वही कानून का पालन किया जो बाकी देश ने किया। दूसरा, मैं अपने घर के अंदर भी जिस कमरे में मेरा बच्चा पढ़ता था उसका स्टडी रूम होता था, 10 बाय 12 फुट का शायद वो कमरा होगा। मैं पिछले 2 महीने से वहीं पर रहता हूं, मैं घर के अंदर नहीं जाता।
क्योंकि मेरा बाहर लोगों के साथ, ऑफिसर्स के साथ इंटरेक्शन भी होता है, मीडिया के साथ इंटरेक्शन भी है, सारा दिन काम भी करना है। मैं अपने परिवार से एक ही घर में रहने के बावजूद भी शायद रात को जब 10 बजे के आसपास वो बाहर टहलने आते हैं, मैं भी शाम रात को थकान मिटाने के लिए नहाकर वापस बाहर आता हूँ, तब हम लोग उस समय सैर करते मिलते, वो भी मास्क पहनकर। आप कल्पना कीजिए, घर में रहकर कभी आपने सोचा था ये होगा? लेकिन ये करना पड़ेगा सबको।
जी, अब आपसे आखिरी सवाल जो मैंने पहले भी पूछा था, पहला सवाल भी यही था कि अब सारे पैकेजेस खत्म हो गए या अभी और आने बाकी हैं, या और कुछ अभी आप कोर्स करेक्शन करेंगे?
देखिए कोविड, देखिए पहली बात तो है जो घोषणा की है उसको अच्छी तरह से नीचे लागू करवाना है, इसलिए हम लगातार मीटिंग्स करेंगे, लोगों की अकाउंटेबिलिटी तय करेंगे, जवाबदेही तय करेंगे और इंप्लीमेंटेशन बेहतर हो इसके लिए पूरी ताकत लगाएंगे ताकि देश के लोगों को लाभ मिले। जहां पर पता नहीं चल पाया उनको और समझाने का प्रयास करेंगे, हाथ पकड़ेंगे, उनको लाभ पहुंचाने का काम करेंगे और कोरोना से लड़ने के लिए और भी कदम उठाने पड़ेंगे। कुछ सेक्टर्स ऐसे हैं जहां पर लगता है अभी कुछ और करने की आवश्यकता है, तो निश्चित तौर पर उस पर विचार करके उस पर कदम भी उठाए जा सकते हैं। आज आप ये नहीं कह सकते हम कुछ नहीं करेंगे। हमने सात लाख अस्सी हजार करोड़ रुपया कर्जा लेना था इस साल, अब बारह लाख करोड़ रुपया कर्जा ले रहे हैं, चार लाख बीस हजार करोड़ और भारत सरकार कर्जा ले रही है। किसके लिए? ताकि देश को हम मदद कर सकें। राज्यों को हमने ग्यारह हजार करोड़ पहले दे दिया, बानवे हजार सत्तर करोड़ रुपया उनको अलग से डेवोल्यूशन ऑफ टैक्सेस के लिए दे दिया, वेज एंड मीन्स एडवांसेस उनके बढ़ा दिया, F R B M act में बढ़ा दिया, सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम्स में उनको पैसा अलग से दे दिया। ये सारा पैसा ताकि कहीं पे पैसे की कमी ना आए, उसके लिए हमने कदम उठाए हैं। आगे भी जो करना पड़ेगा करेंगे, लेकिन आप ये कहें कि आज ही सारे कदम हो जाएंगे, मुझे लगता है अगला समय भी देखने की बहुत आवश्यकता है।
जी अनुराग जी, बहुत बहुत शुक्रिया। आज आपको वैसे भी करीब से जानने का मौका मिला और आपने जो नीतियां बनाई हैं उनको भी करीब से जानने का मौका मिला। आप अपना ध्यान रखिए, अपनी इम्यूनिटी का ध्यान रखिए। वैसे तो आप वैसे ही बहुत फिट रहते हैं, लेकिन इम्यूनिटी का ध्यान रखिए और बहुत बहुत शुभकामनाएं।
आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
तो अनुराग ठाकुर हमें बता रहे थे इस आर्थिक पैकेज के बारे में।